Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको और कहीं नहीं मिलने वाली। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये बोल रहा है कि मैं बस इतना जानना चाहता हूँ कि तुम आ रहे हो या नहीं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I just want to know whether you are coming और not. I just want to know whether you are coming और नॉट। मैं बस इतना जानना चाहता हूँ कि तुम आ रहे हो या नहीं। I just want to know whether you are coming और नॉट। देखो दुर्घटना कैसे हुई है ठीक से स्पष्ट नहीं है। सो फ्रेंड, यहाँ पर इनका एक एक्सीडेंट हो गया, एक दुर्घटना हो गई, तो इनसे सामने वाला पर्सन पूछ रहा है कि कैसे हुई, तो ये बोल रहा है कि देखो दुर्घटना कैसे हुई है ठीक से स्पष्ट नहीं है। सो फ्रेंड, जब भी हम कहेंगे ठीक से, इसके लिए हम यूज करेंगे प्रिसाइसली। कह रहा है look it's not clear precisely how the accident happened. देखो दुर्घटना कैसे हुई है ठीक से स्पष्ट नहीं है। Look it's not clear precisely how the accident happened, लेकिन हम सब बुरी तरह से घायल हैं। But we all are badly injured. But we all are badly injured, लेकिन हम सब बुरी तरह से घायल हैं। But we all are badly injured. मैं जानता हूँ ये आसान नहीं है, लेकिन हमें यहाँ तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I know this isn't easy but we really need your help here. I know this isn't easy but we really need your help here. मैं जानता हूँ ये आसान नहीं है, लेकिन हमें तुम्हारी, हमें तुम्हारी मदद की यहाँ ज़रूरत है। I know this isn't easy but we really need your help here. माफ़ करना मैंने तुमसे इतनी देर इंतज़ार करवाया। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am sorry I have kept you waiting so long. I am sorry I have kept you waiting so long. माफ़ करना मैंने तुमसे इतनी देर इंतज़ार करवाया। तो जब भी आपने किसी से इंतज़ार करवाया, तुम्हारी वजह से किसी ने इंतज़ार किया हो और आप माफ़ी मांगना चाहते हो, तो आप इस तरीके से कह सकते हो कि I am sorry I have kept you waiting so long. माफ़ करना मैंने तुमसे इतनी देर इंतज़ार करवाया। तो बताइए सर, आज आप खाने में क्या पसंद करेंगे? इस इंग्लिश में बोलेंगे tell me sir what would you like to have today. Tell me sir what would you like to have today, यानी तो बताइए सर आज तुम खाने में क्या पसंद करोगे। Tell me sir what would you like to have today. मैंने पहले ही अपना नाश्ता कर लिया है। वो कह रहा है कि मैं पहले अपना नाश्ता खा के आ रहा हूँ, करके आ रहा हूँ। I have already had my breakfast. I have already had my breakfast, यानी मैंने पहले ही अपना नाश्ता कर लिया है। I have already had my breakfast. सच कहूँ तो मैं यहाँ इसलिए नहीं आया हूँ। To be honest that's not why I have come here. To be honest that's not why I have come here. सच कहूँ तो मैं यहाँ इसलिए नहीं आया हूँ। इंग्लिश में बोलेंगे to be honest that's not why I have come here. I am here to talk to you about something very important. कह रहा है कि मैं यहाँ तुमसे बहुत ही ज़रूर मसले पर बात करना हूँ, किसी मामले पर बात करना हूँ। I am here to talk to you about something very important. I am here to talk to you about something very important, यानी मैं तुमसे यहाँ किसी ज़रूरी मसले पर बात करने आया हूँ। अगर मेरे पास समय हुआ तो मैं आऊँगा। सो फ्रेंड, इसे बुलाया जा रहा है कहीं पे, कह रहा है कि अगर मेरे पास समय हुआ तो मैं आऊँगा। I will come if I have time. I will come if I have time. कह रहा है कि अगर मेरे पास समय हुआ तो मैं आऊँगा। कंडीशनल सेंटेंस इस तरीके से बोलते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में, बहुत ज़्यादा सेंटेंस हम इस तरह के यूज़ करते हैं कि अगर मेरे पास समय हुआ तो मैं आऊँगा।
I will come यानी I will come if I have time, क्योंकि अगर मैं नहीं आया तो कौन आएगा? Because if I don't come who will. कह रहा है कि because if I don't come who will, क्योंकि अगर मैं नहीं आया तो कौन आएगा? Because if I don't come who will. मैं भी बिल्कुल यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ। That's exactly what I am trying to say. That's exactly what I am trying to say. मैं भी बिल्कुल यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ। That's exactly what I am trying to say. अगर तुम जाओगे तो वे भी जाएँगे। कह रहा है कि अगर तुम जाओगे तो तुम्हारी टीम भी जाएगी, तो कह रहा है कि अगर तुम जाओगे तो वे भी जाएँगे। If you go they will go too. If you go they will go too. अगर तुम जाओगे तो वे भी जाएँगे। If you go they will go too. और तुमसे मैं यही तो करवाना चाहता हूँ। And that's what I am I want you to do. कह रहा है और तुमसे मैं यही तो करवाना चाहता हूँ। And that's what I want you to do. And that's what I want you to do. और मैं तुमसे यही तो करवाना चाहता हूँ। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये बोल रही है कि हम वहाँ जाएँगे या नहीं इसका फैसला करना तुम्हारे हाथ में है। इस इंग्लिश में बोलेंगे it's up to you to decide whether we will go there और not. It's up to you to decide whether we will go there और नॉट। कह रही है कि हम वहाँ जाएँगे या नहीं इसका फैसला तुम्हारे हाथ में है, तुम्हारे ऊपर है। It's up to you to decide whether we will go there और नॉट. चाहे कुछ भी हो जाए बस मुस्कुराते रहना। No matter what happens just keep smiling. No matter what happens just keep smiling. ये कह रही है कि चाहे कुछ भी हो जाए बस मुस्कुराते रहना। No matter what happens just keep smiling. अगर तुम्हें लगता है कि इससे तुम्हें खुशी मिलेगी तो आगे बढ़ो और करो इसे। तो ये कोई काम करने जा रही है, इस पर ये कह रही है कि अगर तुम्हें लगता है कि इस काम को करने से इससे तुम्हें खुशी मिलेगी तो जाओ और करो इसे। If you think it will make you happy go ahead and do it. If you think it will make you happy go ahead and do it. कह रही है अगर ऐसा करने से तुम्हें खुशी मिलेगी इससे तो जाओ और करो इसे। If you think it will make you happy go ahead and do it because, because all I want is to see you happy. क्योंकि मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। Because all I want is to see you happy. क्योंकि मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। इस तरह के सेंटेंस को इंग्लिश में बोलेंगे all I want is to see you happy. मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। करीब आधे घंटे तक मैं इंतज़ार करता रहा। तो किससे बता रहा है फ़ोन पर कि करीब आधे घंटे तक मैं इंतज़ार करता रहा। इस इंग्लिश में बोलेंगे I was kept waiting for nearly half an hour. I was kept waiting for nearly half an hour. करीब आधे घंटे तक मैं इंतज़ार करता रहा। I was kept waiting for nearly half an hour. So friend, ये कहीं पे गया था, इसे कोई पिकअप करने वाला था, मतलब कोई लेने आने वाला था, पर कोई नहीं आया, बेचारा आधे घंटे तक खड़ा रहा। तो फ़ोन पे बता रहा है कि I was kept waiting for nearly, nearly half an hour. मैं करीब आधे, आधे घंटे तक इंतज़ार करता रहा, लेकिन वो मुझे लेने नहीं आया। But he didn't come to pick me up. तो फ्रेंड, पिक मी अप मतलब कि जैसे कि आपने देखा होगा कोई मेहमान आता है, हम कहते हैं कि हम तुम्हें लेने आ जाएँगे, यानी पिकअप करने आ जाएँगे। तो यहाँ पे वही कह रहा है कि मैं करीब आधे घंटे तक इंतज़ार करता रहा। I was kept waiting for nearly half an hour, लेकिन वो मुझे लेने नहीं आया। But he didn't come to pick me up. But he didn't come to pick me up, लेकिन वो मुझे लेने नहीं आया। अगर तुम जाना चाहते हो तो जाओ। If you want to go then go. If you want to go then go. कह रहा है अगर तुम जाना चाहते हो तो जाओ। If you want to go then go.
लेकिन एक बात का ध्यान रखना but keep one thing in mind but keep one thing in mind लेकिन एक बात का ध्यान रखना but keep one thing in mind तुम्हें फिर से ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा। You will never get such an opportunity again you will never get such an opportunity again तुम्हें फिर से ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा। सो फ्रेंड काफ़ी तीनों सेंटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक बार और देखना है, कह रहा है if you want to go then go अगर जाना चाहते हो तो जाओ but keep one thing in mind लेकिन एक बात का ध्यान रखना you will never get such an opportunity again तुम्हें फिर से ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा। You will never get such an opportunity again उम्मीद करती हूँ तुम अपना वादा निभाओगे। I hope you will keep your promise so friend ये काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है। इस तरह के सेंटेंस हम बहुत यूज़ करते हैं। कह रही है कि I hope you will keep your promise उम्मीद करती हूँ कि तुम अपना वादा निभाओगे। क्या तुम्हें लगता है हम इस संकट से निकल पाएँगे? Do you think that we will be able to get out of this crisis do you think that we will be able to get out of this crisis क्या तुम्हें लगता है कि हम इस संकट से निकल पाएँगे? आगे होगा फ्रेंड यहाँ पे इससे कोई पूछ रहा है कि तुम यहाँ पहली बार कब आई थी? When was the first time you came here when was the first time you came here यानी तुम यहाँ पहली बार कब आई थी? When was the first time you came here याद नहीं मैं पहली बार यहाँ कब आई थी। I don't remember when when first I sorry so friend यहाँ पे कह रही है, याद नहीं मैं पहली बार कब आई थी। I don't remember when I first came here I don't remember when I first came here याद नहीं मैं पहली बार यहाँ कब आई थी। इसे करने में मुझे पूरा दिन लग गया। तो इसने कोई काम किया, इस उस काम को करने में से पूरा दिन लग गया। हम बोलते हैं ना कि इसे करने में मुझे इतने घंटे लग गए, इतने दिन लग गए। तो यहाँ पे बता रही है कि इसे करने में मुझे पूरा दिन लग गया। इंग्लिश में बोलेंगे it took me all day to do it it took me all day to do it यानी इसे करने में मुझे पूरा दिन लग गया। It took me all day to do it so friend आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी यूजफुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियो बनाने की। सो फ्रेंड अगर आप भी इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो और प्रैक्टिस करना चाहते हो वो भी रेगुलर, सो फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरह की वीडियो रेगुलर अपलोड करते हैं। सो फ्रेंड इस तरह की वीडियो रोज़ देखने के लिए और प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड प्रैक्टिस करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं किया। Thank you so much for watching this video friend.